एक 20 साल का लड़का कैंसर से लड़ रहा था हालत इतनी खराब थी कि वो कैंसर की आखरी स्टेज पर था डॉक्टर्स का कहना था कि शायद वो अगले 2-3 घंटे में अपनी जान गवा दे उसकी आखरी इच्छा क्या थी पता है उसकी आखरी इच्छा ये थी कि वो प्रभास यानि की बाहु बली से मिलना चाहता था वो प्रभास का बहुत बड़ा फैन था जैसे ही ये बात प्रभास तक पहुँची प्रभास ने अपनी शूटिंग बीच में ही रोग दी और वो तुरंत हस्पताल उस लड़के से मिलने पहुचे वहाँ जाके सबसे पहले उन्होंने उस लड़के को किस किया और उसके साथ एक घंटा बिताया जानने वालों का ये तब कहना है कि जो लड़का अगले दो तिन घंटे में मरने वाला था वो लड़का इस इंसिडेंट के बाद यानि की प्रभास से मिलने के बाद लगबग 10 दिन तक जिया गाइस ऐसे ही प्रभास को डार्लिंग नहीं कहते आपको ये सुनके कैसा लगा चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा रिसेंटली एक टीवी एक्टर विराफ पटेल ने अपनी लोंग टाइम गल फ्रेंट सोनाली खन्ना से शादी की और वो भी बहुती बिरले अंदाज में जहां एक और बाकी बहुत से लोग अपनी शादियों में बहुत जादा खर्च करते हैं वहीं इन दोनों ने अपनी शादी में मातर 150 रुपे ही खर्च के जहां एक और बाकी लोग सोने चांदी या हीरे की अंगूठियां एक्शेंज करते हैं वहीं विराफ ने सोनाली को रबड की अंगूठी पहनाई अब इसके पीछे की सोच की वजह जानके आपको फक्र महसूस होगा उनके अनुसार शादी में होने वाले खर्च के पैसों को वो कोविट के खिलाफ लडाई में डोनेट करना चाहते हैं कमाल की सोच है उनकी गाइस इनकी सोच को मेरा सलाम ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए यूट्यूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा वीडियो को शेर करेगा और लाइक करना मत भूलेगा मिलता अगली वीडियो में